हेलो एवरिवन, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी को हमारी तरफ से बेखुंट चतुरदर्शी की हार्दिक शुपकामना है आज हम आपको बताएंगे बेखुंट चतुरदर्शी की तीन पुराणिक कताएं जिसे सुनकर पाएं 14,000 पापों से मुक्ति और सभी मनुकामनाओं की पूर्ती तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेट करें अगर चैनल पर नई हो तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें तो शुरू करते हैं कथा पहली बेखुंड चतुरदशी की पुराणिक कथा के अनुसार एक बार की बात है, नारज जी पृत्वी लोग से घूम कर बेखुंड धाम पहुंचते हैं भगवान विश्णू उन्हें आदत पूर्वक बिठाते हैं और प्रसन होकर उनके आने का कारण पूछते हैं नारज जी कहते हैं, हे प्रभू, आपने अपना नाम किर्पा निधान रखा है इससे आपको जो प्रिये भक्त हैं वही तर पाते हैं जो समाने नरणारी हैं वह वन्चित रह जाते हैं इसलिए आप मुझे कोई ऐसा सरल मार्ग बताएं जिससे समाने भगवी आपकी भक्ती पर कर मुक्ती पा सकें यह सुनकर विश्णू जी बोले हे नारज, मेरी बात सुनो कार्तिक शुकलपक्ष की चतुरदर्शी को जो नरणारी व्रत का पालन करेंगे और श्रद्धा भक्ती से मेरी पूजा आशना करेंगे उनके लिए स्वर्ग के द्वार साक्षात खुले होंगे इसके बाद विश्णू जी जै विजे को बुलाते हैं और उन्हें कार्तिक चतुरदर्शी को स्वर्ग के द्वार खुला रखने का अदेश देते हैं भगवान विश्णू कहते हैं कि इस दिन जो भी भक्त मेरा थोड़ा सा भी नाम लेकर पूजन करेगा व्या बेखुंड धाम को प्राप्त करेगा कथा दूसरी पुराणिक मतनुसार एक बार भगवान विश्णू देवादी देव महादेव का पूजन करने के लिए काशी आये वहां मनी करने का घाट पर स्नान करके उन्हें एक हजार स्वर कमल पुश्पों से भगवान विश्वनात के पूजन का संकल्प किया अभिशेक के बाद जब वे पूजन करने लगे तो शिवजी ने उनकी भक्ती की परिक्षा के उदेश्य से एक कमल पुश्प कम कर दिया भगवान श्री हरी को पूजन की पूर्ती के लिए एक हजार कमल पुश्प चड़ाने थे एक पुश्प कमी देखकर उनकी सोचा मेरी आँखों भी तो कमल के ही समान है मुझे कमल नयन और कुंडरी काक्ष कहा जाता है यह विचार कर भगवान विश्प अपनी कमल समान आँख चड़ाने को प्रस्तित हुए विश्प जी इस आघात भक्ती से प्रसन होकर देव महादेव प्रकट होकर बोले हे विश्प तुम्हारे समान संसार में दूसरा कोई मेरा भक्त नहीं है आज की एक कार्तिक शुकल चतुरदर्शी अब बेकुंट चतुरदर्शी कहलाएगी और इस दिन वर्थ पूर्वक जो पहले आपका पूजन करेगा उसे बेकुंट लोग की प्राप्ति होगी भग्वान शिव ने इस बेकुंट चतुरदर्शी को करोडो सूरे की कांती के समानवाला सुदर्शन चक्र विश्णूजी को प्रदान किया शिव जी तथा विश्णूजी कहते हैं कि इस दिन स्वर्व के द्वार खुले रहेंगे मित्यो लोग में रहने वाला कोई भी व्यक्ति इस वरत को करता है वे अपना सान बेकुंट धाम में सुनश्चित कर लेगा कथा तीसरी धनेश्वर नामक एक ब्राहमन था जो बहुत बुरे काम करता था उसके उपर कई पाप थे एक दिन वो गोदावरी नदी में सनान के लिए गया उस दिन बेकुंट चतुरदरशी थी कई भक्तिजन उस दिन पूजा असना कर गोदावरी घाट पर आये थे उस भीड में धनेश्वर भी उन सभी के साथ था इस प्रकार उन श्रदालू के स्प्रश के कारण धनेश्वर को भी पूर्ने मिला जब उसकी मुत्यू हो गई तब उसे यमराज लेकर गए और नरक में भेज़ दिया गया तब भगवान विश्णू ने कहा ये बहुत पापी है पर इसने बेकुंड चतुरदर्शी के दिन गोदावरी स्नान किया और शद्रालू के पूर्ने के कारण इसके सभी पाप नश्ठ हो गए इसलिए इसे बेकुंड धाम मिलेगा अता धनेश्वर को बेकुंड धाम की प नेवाद